नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा, सत्य की राह है। हर हर बम्बे, हर हर बम बम। आज महाशिवरात्रि है। आज का दिन भोलेनाथ का दिन है। आज का दिन भोलेनाथ के बाराती बनने का है। आज का दिन हम सब के बाराती बनने का है। आज के दिन हम आपके लिए एक दिव्य प्रयोग बताने वाले हैं जो आपके जीवन की कुछ खास समस्याओं से आपको मुक्ति दे देगा। आज महाशिवरात्रि स्पेशल एपिसोड आप सबके चरणों में समर्पित है और आज के इस कार्यक्रम को अगर आपने अपने सभी 10 मित्रों को शेयर किया तो आपके ऊपर भोलेनाथ की विशेष कृपा हो जाएगी, क्योंकि उनका भी आपने कल्याण कर दिया है जो अब तक रो रहे थे, जो आपके AstroFriendsantoshsantoshi तक नहीं पहुंच पाए थे। तो आज का कार्यक्रम आप सब मित्रों से अनुरोध है कि जरूर शेयर करें अपने दोस्तों तक और उनके जीवन से दुखों को दूर करने में हमारे माध्यम से सहायक बने। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवं भवानी सहितं नमामि। जय जय शिव शंभो। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योः मुक्षीयमामृतात्। ओम नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव। शंभु कैलाश। मित्रों, शिव शक्ति हैं, शक्ति शिव है। इस भाव को शब्द नहीं कहा मैंने, इस भाव को आत्मसात कर लीजिए, हृदय में हृदयस्थ कर लीजिए, तब जाकर आपके पास दिव्यता मिलेगी, शुभता मिलेगी, पराकाष्ठा प्राप्त होगी। अनोखा कार्यक्रम आज का हम करने जा रहे हैं। आप सब भक्तों से अनुरोध है, आप सब मित्रों से अनुरोध है, आप सब अनुयायियों से अनुरोध है, आप सब फॉलोअर्स से अनुरोध है कि प्लीज़ आज के इस कार्यक्रम को दबाकर शेयर करिए। कम से कम पचास हज़ार अगर आप देखते हैं तो पचास हज़ार शेयर तो होना ही चाहिए। फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टा, जहां भी आप देख रहे हैं दबाकर शेयर करिए। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
सबसे पहले आज का पंचांग। फाल्गुन माह कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि है आज, महाशिवरात्रि है, आज ही वसंत ऋतु आरंभ हो रहा है। आज शनि प्रदोष भी है। आज भगवान शिव का पूजन जो निशीथ काल में होगा वो रात बारह बजकर सत्ताईस मिनट से रात एक बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। इस समय अगर आप शिव आराधन पूजन वंदन करते हैं तो आपके जीवन से तमाम दोषों का समूल नाश हो जाता है। जरूर करें और इस दिव्यता का, परम दिव्यता का परम आनंद जरूर उठाएं। आज का पंचांग हो गया फाल्गुन मास, मास कृष्ण पक्ष त्रयोदशी और महाशिवरात्रि और वसंत ऋतु, शनि प्रदोष। चंद्रमा आज मकर राशि में, नक्षत्र आज का उत्तराषाढ़ा है और योग रहेगा व्यतिपात। तदनुसार दिनांक 18 फरवरी दिन शनिवार। राहु काल का समय रहेगा आज शनिवार के दिन सुबह नौ से साढ़े दस और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह छः बजे से सात बजकर तीस मिनट तक। राहु काल नए और शुभ काम के लिए मना है, लेकिन गुलिक काल कंसीडर करता है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज की दिव्य भविष्यवाणी और महाशिवरात्रि का महा स्पेशल उपाय। मेष राशि, पढ़ाई में पूर्णता है आज, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार को लेकर के आज जितना सोचा है आपने उससे कहीं ज़्यादा प्राप्त करेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ दिव्यता दे ही रहा है। सरकारी क्षेत्र में शुभता बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कुछ अच्छा फल देगा। लव लाइफ थोड़ा सा उठापटक वाला है। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय, महाशिवरात्रि स्पेशल उपाय, शिवलिंग पर आज काले तिल और दूध का अभिषेक मेष राशि वाले करें। आप पर चूंकि राहु की दृष्टि है, मतलब राहु आपकी राशि में चल रहा है, तो आपके लिए ये बहुत सुखद एहसास करा देगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी सेवन, सड़सठ। वृषभ राशि, मानसिक शांति आज मिलेगी। पढ़ाई खूब अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार आपके लिए दिव्य है, बिजनेस में कुछ बड़ा फल मिल रहा है। प्राइवेट सेक्टर आप पर थोड़ा सा भारी पड़ेगा, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र में आज स्थितियां आपके अनुसार चल रही हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा वृषभ वालों का आज, पत्नी का साथ भी है। छोटी छोटी बातों पर जो मतभेद था वो आज दूर हो जाएगा। लव लाइफ में कुछ उठापटक था, लेकिन दोपहर के बाद सब ठीक ठीक लग रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज दांतों की तकलीफ हो सकती है और थोड़ा सा ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो सकता है।
क्या प्रयोग करना है वृषभ वालों को? आज भोलेनाथ का ध्यान करें आप। महाशिवरात्रि स्पेशल उपाय, शिवलिंग पर आपको अनार का जूस अर्पित करना है। आहा, आनंद आएगा आप जिस क्षण आपने किया, आप उसी अगले पल अनुभव कर लीजिएगा, तब बड़ा फायदा होगा। प्रयोग करते ही आपको आनंद आएगा। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत बासठ। मिथुन राशि, रुके कार्य गति प्राप्त करेंगे आज। पढ़ाई खूब अच्छी चल रही है, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार में दिव्यता है, बिजनेस आपके लिए बड़ा फल दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा करा देगा। दाम्पत्य जीवन गजब का है। सरकारी क्षेत्र में आज प्रमोशन की खुशखबरी है। लव लाइफ में कुछ अच्छा होने का सूचना प्राप्त होगा। स्वास्थ्य के मामले में दांतों की तकलीफ और स्किन प्रॉब्लम होगी। मिथुन राशि वालों को आज महाशिवरात्रि स्पेशल प्रयोग क्या करना होगा? ग्यारह कच्चे चावल शहद में लगाकर भोलेनाथ की शरण में जाते हुए उनके चरणों में रख दीजिए और उसी में से फिर पूजन के बाद प्रसाद ग्रहण कर लीजिए। भोलेनाथ की कृपा रहेगी मिथुन वालों पर। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, 18 फरवरी शनिवार। पढ़ाई में आज दिव्यता है, शिक्षा में कोई दोष नहीं। व्यापार में कुछ ऊंचाई छूने जा रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज मेहरबान होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को संभालने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, लेकिन लव लाइफ में आज अलगाव के चांसेस है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन दांतों की तकलीफ के साथ डाइजेशन की दिक्कत दिखाता है। महाशिवरात्रि स्पेशल चंद्रमा का कारक राशि कर्क राशि। क्या उपाय करना है आपको? आपको गन्ने का रस शिवलिंग पे चढ़ाना है, अभिषेक करना है। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। सिंह राशि, दिनांक 18 फरवरी, महाशिवरात्रि स्पेशल, शनि प्रदोष स्पेशल, वसंत ऋतु स्पेशल। सिंह राशि, पढ़ाई में बहुत सुखद एहसास है आज, शिक्षा पूरी हो जा रही है। व्यापार भी अनुकूलता के साथ चल रहा है, बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी है, थोड़ा सोच समझ कर निर्णय लीजिए। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार हो रहा है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा। लव लाइफ में कुछ समस्याएँ बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंख और लीवर की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को अपने हाथों से भोलेनाथ का नाम लेकर के लड्डू दीजिए और शिवलिंग पर शहद का अभिषेक कर दीजिए सिंह राशि वाले। महाशिवरात्रि स्पेशल उपाय है ये। लाभ आपके लिए अखंड रहेगा, अखंड लाभ होगा, तुरंत करिएगा। सिंह राशि वालों के लिए शुभ रंग आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचपन। कन्या राशि, दोराहे पर रहेंगे, सही निर्णय नहीं ले पाएंगे, पढ़ाई में प्रभाव पड़ रहा है, सोच समझकर फैसला करिए। व्यापार अच्छा चल रहा है, किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ अच्छा फैसला कराएगा। सरकारी क्षेत्र को सुधार लीजिए। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, लेकिन लव लाइफ तनाव दे रहा है। लव लाइफ वालों को आज सोच समझकर निर्णय लेना होगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम होगी। क्या उपाय करना चाहिए आज? भगवान शिव का ध्यान करते हुए सात गुलाब की पंखुड़ी पर शहद लगाकर शिवलिंग पे चढ़ा दीजिएगा। भाई साहब, कन्या राशि वालों के लिए गजब का फल मिल जाएगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत उनसठ, फिफ्टी नाइन। तुला राशि, मन थोड़ा उद्विग्न है, पढ़ाई आज नहीं हो पा रही है। व्यापार लेकिन अच्छा करेंगे, बिजनेस में आज रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज थोड़ा सा भारी पड़ रहा है, काम का बोझ फील करेंगे, थोड़ा उससे बाहर निकलिएगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन, सरकारी क्षेत्र, दाम्पत्य जीवन में कुछ अच्छा करने की चाहत पूरी करेंगे। लव लाइफ को लेकर सजग रहिएगा, यहाँ दिक्कत होगी। आज का दिन लव लाइफ में तुला राशि वालों को सोच समझकर निर्णय लेना होगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज दांत और कमर दर्द की शिकायत है। भगवान भोलेनाथ को आज क्या अर्पित करें तुला राशि वाले? आज आपको सोंठ और गुड़ चढ़ाना है प्रसाद के रूप में। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, मानसिक शांति है आज आपके लिए, किसी तरह की दिक्कत नहीं। पढ़ाई बहुत अच्छी है, शिक्षा में कुछ अच्छे विचार बन रहे हैं। व्यापार में तनाव बढ़ सकता है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा फल दे रहा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार है। दाम्पत्य जीवन अनोखा है आज, पत्नी का खूब साथ मिल रहा है। लव लाइफ में मुश्किलें बढ़ रही हैं। आज का दिन वृश्चिक वालों को सोच समझकर फैसला लेना होगा। स्वास्थ्य के मामले में दांतों की तकलीफ के साथ साथ डाइजेशन और लीवर की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? वृश्चिक राशि वालों को आज भस्म लगाना है उल्टे हाथ के इंडेक्स में और तीन बार शिवलिंग को स्पर्श करना है। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत इक्यावन, फिफ्टी वन।
धनु राशि, मन खूब प्रसन्न है, हर चिंता से मुक्ति दे रहा है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ रहा है, सरकारी क्षेत्र अनुकूलता दिखाएगा, दाम्पत्य जीवन कुछ अनोखा फल देगा, लव लाइफ में स्थिति संभालने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन की समस्या बढ़ेगी। शिवलिंग पर आज धनु राशि वालों को महाशिवरात्रि स्पेशल उपाय में कच्चा दूध और मिश्री अर्पित करना है। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत पचास। मकर राशि, महाशिवरात्रि स्पेशल, पढ़ाई खूब अच्छी है, शिक्षा में हर प्रकार से आज ऊंचाई छुएंगे। व्यापार भी अनुकूल है, बिजनेस में हर कदम पर सफलता है। प्राइवेट सेक्टर पर भारी है आप, प्राइवेट सेक्टर को संभालिए। सरकारी क्षेत्र में कुछ तनाव था लेकिन सब ठीक हो जाएगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ बेहतर कर लेंगे आज, मकान का सुख मिलेगा। लव लाइफ और मैरिड लाइफ में इम्बैलेंस सिचुएशन रहेगा, अपने आप पर कंट्रोल करके आज इस सिचुएशन को आप हैंडल करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन सांस की दिक्कत, स्किन और पेट की समस्या दिखाता है। महाशिवरात्रि स्पेशल उपाय आपके लिए शिवलिंग पर आज सफ़ेद पुष्प अर्पित करिए, आपके लिए शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, दिन मनोनुकूल है, पढ़ाई में आज अवसर अच्छे मिलेंगे, व्यापार भी अनुकूलता दिखाएगा। प्राइवेट सेक्टर में तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर निर्णय लीजिए। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार लाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी का खूब साथ मिल रहा है। लव लाइफ को आज संभाल लीजिएगा। कुंभ राशि वालों को लव लाइफ पर आज थोड़ा सा कंसंट्रेट करना होगा, विवाद की स्थिति आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत पचास। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई में आज आपका मन लग जाएगा, शिक्षा की स्थिति खराब नहीं है, नई योजनाएं बन सकती हैं आज। व्यापार तो अच्छा चल ही रहा है, उसमें चार चांद लगाइए, गति दीजिए। प्राइवेट सेक्टर को लेकर सजग रहिए, सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधार सकते हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, पत्नी का खूब साथ है। लव लाइफ में स्थितियां थोड़ी सी आपके हाथ से बाहर जा रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? महाशिवरात्रि स्पेशल प्रयोग, शिवलिंग पर आप सामान्य जल और गंगा जल मिलाकर अर्पण कर दीजिए, आपके लिए अनोखा है क्योंकि जलीय राशि है आपकी। चंद्रमा आज श्रवण के आसपास में है उत्तराषाढ़, तो आपके लिए अनुकूलता अपने आप दे ही दे, दे ही दे रहा है।
शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत इक्यावन, फिफ्टी वन। राशियों का हाल महाशिवरात्रि के दिन आज आपने जान ही लिया है। भगवान भोले भंडारी का आज महापावन पुनीत दिन है। आज के दिन को जितना इस्तेमाल अपने सकारात्मक ऊर्जा के लिए कर सकते हैं, आपके लिए अनुकूलता दिखाएगा। आइए अब जानते हैं आज का विशेष सक्सेस की। एक लौंग लेकर अपने सर से तीन बार उल्टा वार कर ग्रहण कर लीजिए, खा लीजिए, दिन आपका अच्छा बीतेगा। चर्चा आगे आज के भाग्याक्षर की। मेष स अक्षर, वृषभ च, मिथुन छोटा अ अक्षर, कर्क वा, सिंह झ अक्षर, कन्या थ, तुला भ अक्षर, वृश्चिक ग, धनु म अक्षर, मकर र, कुंभ ज अक्षर, मीन ग। नोट कर लें। आइए आगे बढ़ते हैं। दिनांक 18 फरवरी का आयुष्मान भवः, जिसका जन्मदिन है वह तीन बच्चों को पढ़ाई में मदद कर दे और तीन पीपल के पौधे कहीं लगा दे। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, दो लोगों को खाना खिलाकर सुंदरकांड का पाठ शिवालय में बैठकर कर लें, क्योंकि आज महाशिवरात्रि है। आज के लिए इतना ही। हम आपसे अनुमति चाहेंगे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।